लुद्याना के पक्खोवा स्थितनीजी और्गनाइजेशन की तरफ से बच्चों को इनोवेटिव तरीकों से ग्रैमर और मैस सिखाने के लिए वर्क्शोप का आयोजन किया गया इसके रावा बच्चों के लिए फन गेम्स भी करवाई गई इस और्गनाइजेशन को चलाने वारी मैरम रीत ने बताया कि यहाँ पर बच्चों को नए तरीके के माद्दे हम से सिखाया जाता है जिस कारण वो आठ मिनिट में सबी अंकों के जवाब दे सकते हैं और इससे सुडेंस ग्रामर को ज्यादा बहतर डंग और आसानी से समझ सकते हैं इस तर यह हमारा यूसी में इस प्रोग्रम है समर केम हमारा फर्स स्टून से स्टार्ट हुआ था और यहाँ पर इंगलिस स्पोकन ग्रामर की क्लासिस चल रही है क्लासिस चल रही है थर्ड इस अबाइकस अबाइकस दू है एक अल ओवर वर्ड है यह हमारे पस फ्रेंचाइजी से इसमें बच्चों की काल्कुलेशन बहुत स्रौंग हो जाती है स्पीज, आक्यूरेसी, इच और अवरेथिंग, उनका ब्रेन ड्वल्प होता है तो उनके जो बोथ हैंज के सक्स फिंगर कॉंसेप्ट है इसके थूँ यह टूल के उपर काल्कुलेशन करते हैं और बहुत फास करते हैं हम लोग बड़े काल्कुलेटर पर काल्कुलेशन करते हैं और इनकी बिल्कुल आप और अभी आपको देंगे एक बच्चे की तो आपको वो करके रिखाएंगे मांठील काल्कुलेशन मैं थोड़े पहले से जोन किया हुआ है इसे मेरे काल्कुलेशन कांसेंट्रेशन बहुत इंप्रूब हुए मैं कॉंपेटिशन में भी गया हुँ स्टेट, नेशनल और इंटरनेशनल इसे मैंने ट्रोफिस, मैडल्स और सर्टिफिकर्स जीते हैं इससे बहुत होती है कैल्कुलेशन में कितने सम्स्टेंड होती है आपको इसमें? 200 सम्स एट मिनेट्स में अभी स्टेट हमारा कापियो हो है? LPU में, और में ग्रूप चेंपियन था उसमें नेशनल कापियो हो रहे है? अम्दावाद इंटरनेशनल? मलेशिया अम्दावाद